ब्लॉक्स से पैटर्न्स बनाना, भाग एक। Patterns with blocks, part one. इस वीडियो में हम सीखेंगे अपने आसपास पैटर्न्स को पहचानना, ब्लॉक पैटर्न्स को देखकर नियम पहचानना, ब्लॉक पैटर्न के नियम पहचान कर उसे आगे बढ़ाना। देखो तो यह दोनों बहनें इंदु और मिष्टी बाग में क्या कर रही हैं?
दीदी, मैं आ गई। आप क्या कर रही हो?
आओ मिष्टी, यहाँ बैठो। देखो, आज मैं ब्लॉक से पैटर्न बना रही हूँ।
दीदी, ब्लॉक से पैटर्न बनाना क्या होता है?
देखो, मेरे पास कुछ ब्लॉक हैं जिन पर डिज़ाइन बने हुए हैं। अगर इन पर रंग लगाकर मैं किसी कागज़ या कपड़े पर इन्हें छापकर एक डिज़ाइन बनाती हूँ और डिज़ाइन बनाने के लिए इन्हें किसी क्रम में दोहराती हूँ तो उसे एक पैटर्न कहते हैं। मैं इन ब्लॉक से इस कपड़े पर पैटर्न्स बनाऊँगी और फिर माँ इस कपड़े से तुम्हारे लिए एक फ्रॉक बनाएँगी।
अरे वाह! दीदी तो हम अच्छा सा पैटर्न बनाएँगे। पर दीदी, मुझे पैटर्न के बारे में और बताओ ना, क्या पैटर्न सिर्फ़ ब्लॉक से ही बन सकते हैं?
नहीं मिष्टी, हमारे आसपास भी बहुत सारे पैटर्न होते हैं। जरा सर उठाकर आसमान में उन पंछियों को देखो।
कितने सुंदर लग रहे हैं।
हाँ, तुम्हें कुछ और नज़र आया?
वे सब वी के आकार में उड़ रहे हैं।
बिल्कुल सही, वे सब वी आकार के पैटर्न में उड़ रहे हैं।
अच्छा।
अब इस टहनी को देखो, इसमें कोई पैटर्न नज़र आया?
इसमें पत्ते बीच की डंडी के दोनों तरफ़ बिल्कुल साथ साथ लगे हैं। और देखो दीदी, ये कितनी सुंदर तरह से लगे हैं। और ये फूल देखो।
इनकी पंखुड़ियाँ भी कितनी सुंदर तरह से सजाई गई हैं। यह भी एक पैटर्न है। हमें प्रकृति में इस तरह के कई पैटर्न नज़र आते हैं। आसपास देखो, क्या तुम्हें कोई और पैटर्न नज़र आ रहा है?
दीदी, मेरे पैर की उंगलियों को देखो, कैसे मेरी उंगलियाँ बड़े से छोटे क्रम में हैं।
अरे, ये तो तुमने अच्छा पैटर्न ढूंढा।
बच्चों, आप भी वीडियो को रोककर कुछ और ऐसे ही पैटर्न ढूंढ सकते हो।
चलो, अब हम इस कपड़े पर ब्लॉक से पैटर्न बनाते हैं। देखो, मेरे पास ये ब्लॉक्स हैं।
दीदी, मैं बनाऊँ?
हाँ, बनाओ। पहले इस ब्लॉक पर रंग लगाओ और फिर उसको कपड़े पर लगाएँगे।
ठीक है।
यह देखो, ये लो, अगला तुम लगाओ।
ऐसे दीदी?
अरे नहीं, ऐसे नहीं। पहले ये देखो कि मैंने पहले दो ब्लॉक कैसे लगाए हैं। जिस नियम से उन्हें लगाया गया है, अगर उसी नियम से आगे बढ़ेंगे तो ही पैटर्न बनेगा। और यहाँ यह तो उल्टा हो गया।
अच्छा, ऐसे दीदी?
हाँ, एकदम सही। इस पैटर्न के नियम के अनुसार हम इस ब्लॉक को सीधा लगा रहे हैं और इसे ही दोहरा रहे हैं।
दीदी, हम उल्टा ब्लॉक लगाकर भी पैटर्न बना सकते हैं।
हाँ बिल्कुल, हम अपना नियम बनाकर भी पैटर्न बना सकते हैं।
देखो।
अब इस पैटर्न को देखो और बताओ यह किस नियम से बनाया गया है।
यह ब्लॉक को उल्टा और सीधा प्रिंट करके आपने कितना सुंदर डिज़ाइन बनाया है।
तो इस पैटर्न का नियम क्या हुआ?
इस पैटर्न का नियम है पहले दो सीधे ब्लॉक और फिर दो उल्टे ब्लॉक को क्रम में लगाना।
एकदम सही। और ऐसे ही इस नियम से हम इस पैटर्न को आगे बढ़ा सकते हैं। आओ, मैं तुम्हें और नए ब्लॉक डिज़ाइन दिखाती हूँ।
हाँ हाँ दीदी, दिखाओ दिखाओ, मुझे बहुत मज़ा आ रहा है।
इस भिंडी को मैं थोड़ा काट लेती हूँ। ये देखो, अगर इस पर रंग लगाकर इसे कपड़े या कागज़ पर लगाएँ तो यह भी एक ब्लॉक की तरह उपयोग किया जा सकता है।
हाँ दीदी, यह तो एक ब्लॉक की तरह है।
हाँ, हम इनसे भी अलग-अलग पैटर्न बना सकते हैं। इस तरह।
सब्ज़ी से डिज़ाइन, मैंने तो सोचा ही नहीं था।
अब सोच कर बताओ, क्या किसी और सब्ज़ी या खाने की वस्तुओं को हम ब्लॉक की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं?
हम्म, शिमला मिर्च, अखरोट।
शाबाश!
बच्चों, आप वीडियो को रोककर कुछ और ऐसी वस्तुओं के बारे में सोच सकते हो।
ये देखो मिष्टी, मैंने तुम्हारी फ्रॉक के लिए ये पैटर्न बनाया है। पहले मैंने लाल रंग से इस ब्लॉक से ऐसा पैटर्न बनाया, फिर पीले रंग से इस ब्लॉक से ऐसा पैटर्न और फिर हरे रंग से ये भिंडी से पैटर्न बनाया है। इसे ऐसे ही बार बार दोहराया है।
मम्मी, जल्दी आओ, देखो, दीदी ने मेरे लिए क्या खूब पैटर्न बनाया है। अब आप मेरे लिए एक सुंदर सी फ्रॉक बना दो।
इस वीडियो में हमने सीखा अपने आसपास पैटर्न्स को पहचानना, ब्लॉक पैटर्न्स को देखकर नियम पहचानना, ब्लॉक पैटर्न के नियम पहचान कर उसे आगे बढ़ाना।